उत्तर प्रदेश में डीएलएड प्रशिक्षुओं के लिए ONLINE INTERNSHIP, जिसे करके सीखना कार्य योजना के नाम से जाना जाता है, कंडक्ट कराई गई है। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि gp app के माध्यम से जो आपने अपनी सारी डिटेल फिल की थी, क्या उत्तर प्रदेश लेवल पर आपकी डिटेल सही शो हो रही है या फिर नहीं, और सभी जिलों की जो लिस्ट जारी की गई है उसमें आपका नाम शो हो रहा है या फिर नहीं, और अब मार्क्स के लिए आपको क्या करना होगा इसके बारे में भी डिटेल में चर्चा करेंगे। स्क्रीन पर आप EXCEL FILE देख पा रहे हैं जिसमें सभी जिलों के कैंडिडेट की लिस्ट दी गई है। आपको ये लिस्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा जहां से आप डायरेक्टली इसको डाउनलोड कर पाएंगे। लेकिन मैं पहले बता दूं कि ये सभी फ़ोन में ओपन हो सकता है कि ना हो, आपको इसके लिए एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ सकता है। तो आप गूगल प्ले स्टोर से कोई भी एप्लीकेशन जो कि EXCEL FILE को सपोर्ट करता हो वह ओपन कर सकते हैं एक्सेल रीडर के नाम से। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपको आपका नाम सर्च कैसे करना है। तो आप देख रहे होंगे ऊपर वाले में यहाँ पर लिखा हुआ है फर्स्ट नेम, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद से आप नीचे जाएंगे और यहाँ पर आपको फिल्टर का ऑप्शन मिलेगा, इस फिल्टर पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन होंगे और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फिल्टर आइटम्स, ठीक है, इस पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद से यहाँ पर अपना फर्स्ट नेम लिखेंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए आ, कोई भी आप नाम ले लीजिए, मान लीजिए मैं राहुल नाम से सर्च कर रहा हूँ, ठीक है, राहुल कुमार। देखिए राहुल कुमार नाम से जितने कैंडिडेट्स ने उत्तर प्रदेश में डीएलएड के ONLINE INTERNSHIP में पार्टिसिपेट किया होगा सभी का नाम आ चुका है। और यहाँ पर आप देखेंगे इस साइड में तो डिस्ट्रिक्ट सभी जिले का बलिया, गोरखपुर, बलिया, वाराणसी, मथुरा, हरदोई, आप सभी जिले में जितने कैंडिडेट थे सभी की लिस्ट आ चुकी है। इसके अनुसार आप फिल्टर लगा करके अपना नाम सर्च कर सकते हैं। और जब आप इधर जाएंगे राइट साइड में तो यहाँ पर आपको दिखेगा बीएल चिल्ड्रन टेस्टेड, यानी कि जो आपने बेस लाइन असेसमेंट किया था कितने कैंडिडेट का किया था उसके बारे में चर्चा की गई है। फिर यहाँ पर दूसरा आप देखेंगे एमएल असेसमेंट और तीसरा ईएल असेसमेंट, सभी में आपको 10-10 शो होगा, यानी कि आपका सभी डिटेल सही है। अगर किसी कैंडिडेट के 10 से कम या फिर अधिक भी शो कर रहे हैं तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, इससे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। हालांकि एससीईआरटी के द्वारा स्टैंडर्ड 10 कैंडिडेट का माना गया था, लेकिन अगर किसी प्राथमिक विद्यालय या फिर उच्च प्राथमिक विद्यालय में नंबर ऑफ कैंडिडेट्स की संख्या कम थी तो भी आपका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। लेकिन gp app के माध्यम से आपने डिटेल भरी है और आपने करके सीखना कार्य योजना में पार्टिसिपेट किया है तभी आपको इसके मार्क्स मिलेंगे। अब बात करते हैं कि आपको मार्क्स के लिए क्या करना होगा। स्क्रीन पर आप deled 2018 बैच के चतुर्थ सेमेस्टर के लिए प्रोफार्मा देख पा रहे हैं। यहाँ पर ये आपको प्रिंट आउट करा करके अपने जिस कॉलेज से या फिर जिस स्कूल से आपने INTERNSHIP किया हुआ है वहाँ के प्राचार्य से आपको ये नंबर लेना होगा और इस नंबर को लेकर के आप अपने कॉलेज में सबमिट करेंगे। अगर बात करें deled 2019 बैच की तो उसके लिए भी प्रोफार्मा आप देख पा रहे हैं और इन दोनों का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से डायरेक्टली आप इस प्रोफार्मा को डाउनलोड कर पाएंगे।